जय हिंद। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे class 11th का इंग्लिश का चैप्टर पोएट्री सेक्शन से हम लोग देखेंगे, जिसका, जिस चैप्टर का, चैप्टर का नाम है the lamentation of the old pensioner. तो वीडियो को अंत तक देखिए, चैप्टर बिल्कुल साधारण भाषा में आपको समझाने का प्रयास करूंगा, तो हमारे साथ बने रहिए। चलिए इस चैप्टर को हम लोग स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर को, इस पोएट्री को लिखा है wb yeats ने। तो चलिए सबसे पहले हम लोग wb yeats के बारे में जानते हैं। इनका नाम है, इनका पूरा नाम है विलियम बटलर ईस्ट। इनका पूरा नाम है विलियम बटलर ईस्ट। इनकी पैदाइश हुई है 1865 में एंड डाइड इन 1939 और इनका मृत्यु हुआ है 1939 को। आयरिश पोएट एंड ड्रामाटिस्ट, ये जो है आयरिश पोएट है, मतलब ये आयरलैंड के रहने वाले हैं और एक नाटककार भी हैं। Was awarded the Nobel prize, इनको जो है नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया है। नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर, इनके साहित्य के लिए, इनके साहित्य के लिए इनको क्या दिया गया है, तो नोबेल प्राइज दिया गया। कब, तो 1923, 1923 में दिया गया है। He work incessantly for Irish independence, उन्होंने लगातार काम किया है आयरलैंड के स्वतंत्रता के लिए। And for an Irish literature, और आयरलैंड की साहित्य के लिए उन्होंने लगातार काम किया है। From British literature, separate from British literature, यानी ब्रिटिश साहित्य से बिल्कुल अलग उन्होंने आयरलैंड की साहित्य के लिए उन्होंने लगातार काम किया है। And co founder of the Irish National Theatre Company, और वो को फाउंडर भी रहे हैं, उप संस्थापक भी रहे हैं आयरलैंड के जो थिएटर हैं, जो थिएटर कंपनी है जहाँ पर नाटक वाटक दिखाया जाता है, तो उसके ये जो है को फाउंडर भी रहे हैं। He was instrumental behind the Irish theatrical, cultural and literary revival with his play. अब जो है ये एक सहायक भी रहे हैं वहाँ पे जो भी थिएटर हैं या वहाँ का आयरलैंड का जो कल्चर है, इन चीज़ों को जिंदा रखने में ये बहुत बड़ा सहायता देते थे अपनी प्ले के माध्यम से, अपने नाटक के माध्यम से। उनके कुछ नाटक हैं, देखिए, जैसे कि the Countess, the Countess Kathleen, Countess Kathleen, इसको प्रकाशित किया गया था 1892 में, प्रकाशित किया गया है 1892 में। And the collection of stories, और उन्होंने कलेक्शन ऑफ स्टोरीज यानी कई स्टोरियों का कलेक्शन करके, यानी एक जगह इकट्ठा करके एक नया स्टोरी भी बनाया है जिसका नाम है the Celtic Twilight. The Celtic Twilight, इसको प्रकाशित उन्होंने किया था 1893 में। He inspired by the heroes, वो हीरोज के द्वारा इंस्पायर्ड थे। हीरोज का मतलब वो हीरो किनको मानते थे, तो जो लीजेंड्स थे ना उस ज़माने के पुराने पुराने जो <clears throat> राइटर थे, कवि थे, उनको वो हीरो मानते थे और उन्हीं से वो क्या प्रेरणा लेते थे, इंस्पायर्ड होते थे। द रोमांस, और रोमांस से इंस्पायर्ड होते थे। And the magic of these Magic of these legends. और जो वो लीजेंड्स थे उस वक्त के काफ़ी मशहूर जो कवि होते थे ना, उनके उनके चमत्कार से, यानी उनकी लिखावट, उनकी बातें क्या थी, एक तरह से चमत्कार से कम नहीं थी, तो उनसे जो है ये बहुत ज़्यादा प्रभावित होते थे। He often scattered parts of many legends into a single poem. और वो क्या करते थे, बहुत सारे लीजेंड्स यानी बहुत उस वक्त के प्रसिद्ध कविताओं को एक साथ मिला करके कविताओं को ये बनाते थे, यानी छोटे छोटे पार्ट्स में टूटे हुए कविताओं को जोड़ करके ये नए कविताओं का को बनाने का काम करते थे wb yeats. आगे देखते हैं हम लोग, ही ये हम लोगों ने पढ़ लिया है। The elaborate style of his earlier works was influenced by the pre Raphaelites. यहाँ पर देखिए उनका जो वो जो उन्होंने जो उन्होंने कविताएं लिखी है उसका बयान करने का, उनको बयान करने का, लिखने का जो उनका पहले वाला स्टाइल था वो कैसा था, तो बिल्कुल ओल्ड मॉडल वाला था, पुराने ज़माने के हिसाब से था। While his later work used a sparser, लेकिन जो बाद में उन्होंने कविताएं लिखी हैं, जो रचनाएं करी हैं, उनका स्टाइल क्या है, तो थोड़ा सा अलग है। एंड मोर लिरिकल, और थोड़ा सा संगीतमय है, उसका स्टाइल क्या है, बिल्कुल अलग है। And was influenced by the symbolism, और ये कविताएं जो है, ये रचनाएं जो है वो प्रतीकवाद से प्रभावित हैं, एंड मिस्टिसिज्म, रहस्यवाद से, एंड द ऑकल्ट्स, यानी रहस्य से भरी पड़ी हुई है। यानी कहने का मतलब है जो बाद में इन्होंने कविताएं या रचनाएं करी हैं उसमें रहस्य बहुत ज़्यादा है और रहस्यमयी कविताओं को, रचनाओं को उन्होंने लिखा है। <clears throat> अब, अब इनमें से जो सबसे मशहूर, his best known collection from this period, अब उस पीरियड का, इस पीरियड का यानी बाद वाले पीरियड का जो सबसे मशहूर मशहूर उनकी रचनाएं हैं हम लोग उनको देखते हैं। Collection from his period are the tower, है ना, द टावर, समझ लीजिए टावर, द टावर इसको प्रकाशित किया गया था 1928 में। एंड द वाइंडिंग स्टेयर, और ये वाइंडिंग स्टेयर ये भी उन्हीं की रचना है जिसको प्रकाशित किया गया है 1929 में। This poem, this poem the lamentation of the old pensioner, अब ये पोएम जिसको हम लोग पढ़ने वाले हैं, the lamentation of the old pensioner, जिसको प्रकाशित किया गया है कब, तो उन्नीस सौ उनतालीस में। कब किया गया है, तो उन्नीस सौ उनतालीस में। Which is the revised version of its earlier poem the old pensioner. तो ये जो हम लोग पढ़ने वाले हैं the lamentation of the old pensioner, ये असल में एक रिवाइज्ड वर्जन है इसी कविता का जिसका नाम था द ओल्ड पेंशनर, है ना, माने समझ लीजिए कि रीमेक है, है ना। जो इसका पहले वाला नाम था वो था द ओल्ड पेंशनर, जिसको प्रकाशित किया गया था 1890 में, और इसका रिवाइज वर्जन कब प्रकाशित किया गया है, तो उन्नीस सौ उनतालीस में।
Presents the poet's reminiscence. अब ये कविता क्या करता है ना कि रेमिनिसेंस, देखिए रेमिनिसेंस, पोएट्स रेमिनिसेंस, यानी <clears throat> ये याद को, ये उनके यादों को प्रेजेंट करता है। ये कविता जो है ना, जो कवि हैं उनकी पुरानी यादों को ताज़ा करने का काम करता है, प्रेजेंट करने का काम करता है। आगे हम लोग देखते हैं, Remnants of his young life which became more agonism, agonizing, जो क्या बन चुका है, बहुत ज़्यादा कष्टदायी और दुखदायी बन चुका है। क्योंकि देखिए ये पोएट जो है बिल्कुल बूढ़े हो चुके हैं, अब ये पुराने दिनों को, अपनी जवानी के दिनों को याद कर रहे हैं और याद कर कर के जो है ना समझिए कि आह भर रहे हैं। इनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है जब अपनी जवानी के दिनों को याद करते हैं। When he looks at his present state and contrast his time of youth with his state in the old age. और क्या करते हैं, ये अपने पुराने दिनों को याद करते हैं और आज के दिनों से क्या करते हैं, तुलना करते हैं और अपने आप को क्या पाते हैं, तो बिल्कुल विपरीत पाते हैं। तो उनको काफ़ी ज़्यादा जो है ना दुख होता है अपने पुराने दिनों को याद कर करके, क्योंकि वो फिर वो वक्त तो मिलने वाला नहीं है, कभी के हाथों से निकल चुका है, बूढ़ा तो सबको होना है। तो पुराने दिनों को याद करके काफ़ी ज़्यादा क्या कर रहे हैं, वो दुख दर्द समझिए कि बिटोर रहे हैं, है ना। उनके, उनको काफ़ी तकलीफ़ हो रहा है अपने पुराने दिनों को याद करते हुए। चलिए हम लोग आगे देखते हैं, आगे हम लोग अब इसको देखते हैं क्या है पोएट्री में, देखते हैं हम लोग। <clears throat> Although I shelter from the rain, although, although I shelter from the rain under a broken tree. वो कह रहे हैं ना कि हालांकि मैं एक टूटे फूटे वृक्ष के नीचे शरण लिए हुआ हूँ बारिश से बचने के लिए। कह रहे हैं although I shelter from the rain under a broken tree, मैं बारिश से बचने के लिए एक टूटे पेड़ के नीचे शरण लिए हुए हूँ। My chair was nearest to the fire. देखो क्या कह रहे हैं वो बच्चों, देखिए क्या वो कह रहे हैं, my chair was nearest to the fire in every company. वो याद कर रहे हैं अपने जवानी के दिनों को, कह रहे हैं कि मेरा जो कुर्सी होता था वो हमेशा आग के नज़दीक होता था। बच्चे आप जानते हैं कि जवानी में जो है ना कोई भी चीज़ जो है ना उतना दुखदाई नहीं लगता है। जवानी का, का रंग ही हम लोगों का क्या होता है, बिल्कुल अलग होता है। किसी चीज़ों को मतलब किसी चीज़ों से हमें उतना तकलीफ़ नहीं हो पाता है जवानी में। तो कह रहे हैं कि जब हम जवान थे ना तो आग को भी कुछ नहीं समझते थे, मेरा जो चेयर होता था तो आग के बिल्कुल नज़दीक होता था। इन एवरी कंपनी, जब भी मैं दोस्तों के साथ में होता था तो मेरी कुर्सी सबसे आगे होती थी आग के नज़दीक में। आगे देखते हैं हम लोग।
That talk that talked of love और पॉलिटिक्स, है ना। और उस वक्त उस वक्त हम लोग क्या करते थे, तो मैं सिर्फ प्यार और मोहब्बत की बातों को किया करता था और पॉलिटिक्स की बातों को किया करता था। एरी टाइम ट्रांसफॉर्म मी, लेकिन ये कह रहे हैं कि वक्त ने मुझे पहले ही क्या कर दिया है, ट्रांसफिगर्ड मी कर दिया, ट्रांसफिगर्ड कर दिया है, मतलब मुझे बदल दिया है। बदलने का मतलब कि जवान से क्या कर दिया है, बूढ़ा कर दिया है। वो इस बात को मानते हैं कि वक्त ने उनको क्या कर दिया है, तो समय से पहले ही उनको बूढ़ा बना दिया है। देख लीजिए इनका चेहरा जो है यहाँ पे आप, आप देख रहे होंगे, ये बिल्कुल बूढ़े हो चुके हैं, है ना। और वो कह रहे हैं, चलिए इसको एक बार हम लोग फिर दोबारा देख लेते हैं। अंडर अ ब्रोकन ट्री, चलिए एक बार हम लोग दोबारा देख लेते हैं। All thou I shelter, all thou I shelter from from the rain under a broken tree, हालांकि मैं शरण लिए हुआ हूँ एक टूटे हुए पेड़ के नीचे बारिश से बचने के लिए। My chair was nearest to the fire, लेकिन जब मैं जवान था तो मेरी कुर्सी आग के बिल्कुल नज़दीक होती थी, आग से भी मुझे उतना तकलीफ नहीं होता था। इन एवरी कंपनी, जब भी मैं अपने दोस्तों के साथ होता था, अपने सहपाठियों के साथ होता था। दैट टॉक ऑफ लव और पॉलिटिक्स, और मैं प्यार और मोहब्बत की और राजनीति की बातों को किया करता था। एरी टाइम ट्रांसफॉर्म मी, और वक्त ने मुझे पहले ही आज बूढ़ा बना दिया है। आगे हम लोग देखते हैं। Thou lads are making pikes again, हालांकि लड़के जो है ना दोबारा पाइक्स बना रहे हैं। पाइक्स होता है बच्चे देखिए नुकीले जो है ना कुछ हथियार होते हैं कील जैसा, उसी को बोला जाता है पाइक्स। तो कहने का मतलब है कि लैड्स, लैड्स का मतलब लड़के, लड़के जो है ना आजकल क्या बना रहे हैं, तो पाइक्स बना रहे हैं, दोबारा से पाइक्स बना रहे हैं। फॉर सम कंस्पायरेसी, किसी षड्यंत्र के लिए, किसी षड्यंत्र के लिए वो क्या कर रहे हैं, तो पाइक्स बना रहे हैं। And crazy rascals raise their fills at human tyranny, और कुछ पागल दुष्ट लोग जो हैं वो क्या कर रहे हैं, तो ह्यूमन पर अत्याचार कर रहे हैं, इंसानों पर अत्याचार कर रहे हैं। My contemplation are often are of time that has transfigured me, और कह रहे हैं कि मेरा, मेरी चिंतन ने मुझे क्या कर दिया है, तो आज ट्रांसफिगर्ड कर दिया है, मतलब आज उसने मुझे बिल्कुल बदल कर रख दिया है, मुझे क्या कर दिया है, तो बिल्कुल बूढ़ा बना दिया है। अब देखिए आज के नौजवानों को याद कर रहे हैं, एक बार हम लोग इसको फिर दोबारा देख लेते हैं। आज के नौजवानों को देख रहे हैं, thou lads are making pikes, आज के नौजवान क्या कर रहे हैं, पाइक्स बना रहे हैं, नुकीली नुकीली हथियारों को बना रहे हैं और कंस्पायरेसी कर रहे हैं, षड्यंत्र रच रहे हैं। एंड क्रेजी रास्कल्स, और जो पागल दुष्ट लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, तो ह्यूमन पर अत्याचार कर रहे हैं, इंसानों पर अत्याचार कर रहे हैं। आगे कहते हैं कि my contemplation are of time, यानी और मेरी चिंता ने, मेरी चिंता ने, मेरे ज़माने की चिंता ने मुझे क्या कर दिया है, ट्रांसफिगर कर दिया है, मुझे वक्त से पहले ही क्या कर दिया है, तो बूढ़ा बना दिया है। आगे देखते हैं।
There is not a woman turn her face upon a broken tree. वो कह रहे हैं there is not a woman turn her face upon a broken tree. लेकिन आज देखिए कोई भी औरत, कोई भी स्त्री इस सूखे पेड़ की तरफ, इस टूटे हुए पेड़ की तरफ अपना नज़र उठा के नहीं देखती। वो कहना चाहते हैं कि मैं बिल्कुल बूढ़ा हो चुका हूँ और आज क्या है, मुझे कोई नहीं देखता है, कोई भी स्त्री, कोई भी औरत मेरी तरफ नज़र उठा के भी नहीं देखती है। आगे and yet the beauties that I, आगे देखते हैं हम लोग, face upon a broken tree and yet the beauties that I loved. और वो कह रहे हैं कि and yet the beauties that I loved are in my memory. अब कह रहे हैं कि उस ज़माने में मैं जिसे प्यार करता था उसे आज भी याद करता हूँ और उसके ख्याल जो है मेरे दिलो दिमाग में हमेशा रहते हैं। तो कवि जो है ना अपने बिलोवेड को याद कर रहा है कि वो उस ज़माने में जिसे प्यार करता था उसको आज भी अपने ख्यालों में रखा हुआ है, दिल में रखा हुआ है। और आगे कहते हैं poet, I spit in the face of time that has transfigured me. आगे कहते हैं कि और मैं उस वक्त के ऊपर थूकता हूँ, उस समय के ऊपर थूकता हूँ जिसने मुझे क्या कर दिया है, तो वक्त से पहले ही बूढ़ा बना दिया है। देखिए कवि जो है बड़ी रोमांटिक स्टाइल में इस कविता को लिखे हैं और बहुत कुछ इन कविताओं के माध्यम से वो कहना चाहते हैं। देखिए कोई भी वक्त से पहले बूढ़ा होना नहीं चाहता है, या वक्त से पहले क्या कभी भी बूढ़ा होना नहीं चाहता है। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये पोएट्री जो है बिल्कुल आपको समझ में आया होगा, मज़े मज़े में समझे होंगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आप आए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इससे हम लोग को मनोबल मिलता है, हिम्मत बढ़ता है और आगे वीडियो बनाने का हम हमें हम लोगों को एक प्रेरणा मिलता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन भी दबा लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद। फिर हम लोग मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।